नमस्कार दोस्तो ज्यादा पॉर्ण देखकर हस्तना थुन करने का कारण से जो इरेक्टाइल डिसफंक्शन होता है जिसे हम लोग इंग्लिज में P.I.E.D. यानी पॉर्ण इंडिूस्ट इरेक्टाइल डिसफंक्शन जिसे हम लोग कहते है इसका हल क्या है आज हम लोग ये जानेंगे इस वीडियो में तो मैं डॉक्टर सुप्रवत्ता और आप सभी का फिर से एक बार बहुत-बहुत स्वागत है मेरा इस यूटूब चैनल होमियो कैट टिप्स पे तो पॉर्ण इंडिूस्ट इरेक्टाइल डिसफंक्शन से कैसे छुटकारा पाया जाए कैसे न कालोग्राफी के नाम से उस वीडियो में मैंने एकदम सरल भासा में समझाया है एकदम पॉइंट टू पॉइंट यह समझाया है कि कैसे वाचिंग पॉइंड एक आदमी को नापूंसक बना देता है और आज हम लोग यह समझेंगे कि जिनको पॉइंडिूस्ट करने का कारण से अगर आपको एक्टाइल डिसफंक्शन का प्रॉब्लम आ रहा है तो उसी समय तुरंत आपको पॉइंट देखकर हस्तमे थुन करना बंद करना होगा माइंड सेटाप में बदलाव लाना पड़ेगा कि मुझे हस्तमे थुन नहीं करना है मदलब नहीं करना ह चाहे कुछ भी हो जाए एकदम अपने आप में कसम खा लेना है कि कुछ भी हो जाए मैं पॉर्ण नहीं देखूंगा यह माइंड सेट आपको हर हाल में लाना ही पड़ेगा कि जितना पॉर्ण देखना था अब तक मैंना देख लिया अब और नहीं अब आज से बलकि अभी से कम मेरा इस चैनल का उपर चार से पांच आपको वीडियो देखने को मिल जाएंगे और आप उन वीडियो को देखकर अगर 50% भी फॉलो कर लेते हो तो मेरा आपसे दावा है कि आपके लेक्टाल डिसफंक्शन का प्रॉब्लेम यहीं पर समाफ्थ हो जाएगी आपको इस जो है पैदा होती है और इसके इलावा अगला जो पॉइंट है वो यह है कि हमेसा अपने आपको बीजी रखने के ट्राइ करें और जितना हो से के आईसोलेशन को एवाइड करिये मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि क्योंकि जब भी आप अकेले में रहेंगे जब भी बताये है इसे अगर आप इमांदारी के साथ करेंगे कम से कम 15 दिन के लिए भी करेंगे तो मेरे आपसे दावा है कि आपका यह जो सोच है पॉन देखकर हस्तमा थुन करना यह कम से कम 50% तक यहीं पर कम हो जाएगा और फिर भी आपको ऐसा लगता है कि यह सब कुछ करने के बाबजूत भी आपका यह जो आदत है यह छूट नहीं रही है आपसे तो फिर आप उस कंडिशन में दो होमोपातिक मेडिसिन लेकर आईए एक कार्सिन वानेम और दूसरी मेडिसिन का नाम है स्टाविसेगरिया वानेम पहले आप कार्सिन वानेम का एक सिंगल डोस ले ल तक समाफ्त हो गया हो सकता है एकसेसिव हस्तमातुन करने का कारण से आपका अंदर वीगनेस आया है यह इसी दो मेडिसिन से ठीक हो जाए क्यूंकि बहुत पेसेंट को मैंने ठीक होते हुए देखा भी है और इनकेस अगर यह दो मेडिसिन से ठीक नहीं होता है तो फिर आपका दावा है कि इस तरह का प्रॉबलन से आपको आई हुई जो विगनेस है यह कंप्लीटली ठीक हो जाएगा होमेपती से और अगर आपका माइंड में हॉमेपैथी को लेकर कोई डाउट है कि हमेपती काम करता है की नहीं जल्दी से काम करता है कि नहीं तो सिर्फ मैं को एक ही बात बताऊंगा कि आप मेरे चैनल को उपर जाकर जो केस नाम का फोल्डर है उसमें जो जो वीडियो से आप उसको एक एक बार करके देख लीजिए आपको आपका सवाल का जवाब मिल जाएगा क्यूंकि पूरी यूटूब में मैंने देख लिया है एक ही चैनल है ज प्रॉब्लेम को लेकर आया था उस प्रॉब्लेम को देखने में कैसा था और अब जब उनका प्रॉब्लेम ठीक हो गया हमारा ट्रीट्मेंट से तब वो कैसा दिग रहा है आप गौर से फॉलो करिए गया कि मैं इस चैनल का उपर वीडियो के साथ साथ कमिनिटी में जो है प्रॉब्लेम का प्रती आपका जो ट्रस्ट है वो बिल्ड हो तो दोस्तों मैं इस वीडियो को ही पेंड करता हूं सो थैंक्यू वेरी मुच एंड हव गुड दे